नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जयलक्ष्मी नारायण, आप तमाम दर्शकों का D Focus चैनल में स्वागत करता हूं। जैसा कि हम लोग विगत चार पाँच सालों से देखते हैं कि चास नगर निगम क्षेत्र की जितनी भी समस्याएं होती हैं उनको ले उनको लेकर चास और Bokaro के तमाम नेता लगातार ये बातें कहते हैं कि हम लोग मुख्यमंत्री से मिलकर इनकी शिकायत करेंगे, लेकिन आज तक हमने किसी की भी तस्वीरें मुख्यमंत्री से मिलकर नहीं देखी थी कि उनकी शिकायत को वहां जाकर उन्होंने पूरा किया हो। लेकिन अभी कुछ दो चार दिन पहले सोशल मीडिया और अखबारों के माध्यम से हम लोगों ने देखा है कि Bokaro जिला झारखंड मुक्ति मोर्चा के उपाध्यक्ष आलोक सिंह जो चास नगर निगम क्षेत्र की व्याप्त समस्याएं थी उनको लेकर मुख्यमंत्री से उन्होंने मिला, उनको ज्ञापन दिया। इनको इसी बात पर हम लोग उनसे जानकारी लेने के लिए आज उनके साथ हैं। हम लोग उनसे जानेंगे कि किन किन बातों पर मुख्यमंत्री से चर्चा हुई है और क्या बातें हुई हैं। सबसे पहले आलोक जी, आपका स्वागत है हमारे चैनल पर।
धन्यवाद लक्ष्मी जी।
सर, हम लोगों ने कुछ दिन पहले देखा है, अभी दो चार दिन पहले ही, कि आप मुख्यमंत्री से मिले थे चास नगर निगम की समस्याओं को लेकर। आखिर किन किन बातों समस्याओं पर चर्चा हुई है और क्या आश्वासन मिला आपको?
चास नगर निगम में जो समस्याएं हैं अनियमितता का, ये काफ़ी दिनों से हम लोग देख रहे थे कि आम जनता शिकायत कर रहे हैं। अभी निगम के चुनाव भी नहीं हुआ है, अभी प्रशासक के तौर पर नगर आयुक्त काम कर रहे हैं। तो ये सारी शिकायतों को लेकर के माननीय मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जी से समय लिया गया था और जा कर के हम यहाँ की सारी समस्याओं को उनको बताया कि विगत एक सालों से रोड की जो समस्याएं हैं, जो जुस्को कंपनी काम कर रहा है, एक सालों से रोड को काट के रखा है। और आप समझ सकते हैं कि मेन कॉलोनी में जहाँ की घनी आबादी है, उसमें अगर बीच में रोड को काट दिया जाए और उसको पाइपलाइन नहीं डाला जा रहा है तो कितनी बड़ी समस्याएं होंगी। और ये समस्या को लेकर के भी हम लोग गए थे। और दूसरी समस्याएं थी सफाई का। सफाई व्यवस्था पूरे पैंतीस वार्ड में चरमराया हुआ है और एजेंसी जिसको काम दिया गया है थ्री आर कंपनी को, वो इनवायरो कंपनी को दे दिया है और किसी भी एजेंसी को दिया गया उससे कोई मतलब नहीं, आम पब्लिक को सफाई से मतलब है। सफाई व्यवस्था बिल्कुल दयनीय स्थिति में है और इससे जो है आम लोगों का गुस्सा कहीं ना कहीं नाराज़गी नगर निगम के प्रति है, उस समस्याओं को भी लेकर के गए थे। पानी की समस्याएं यहाँ विकराल है, पैंतीसों वार्ड में अभी भी पानी नहीं मिलता है। जुस्को कंपनी जो अभी काम कर रहा है, इस इतनी बुरी उसकी सिस्टम है कि जिस वार्ड में पहले पूर्व में पानी भी मिला करता था उसको भी जगह जगह काट करके इतना बुरी स्थिति में कर दिया है कि वो पानी भी नहीं मिल रहा है। तो इन सारी समस्याओं को लेकर के माननीय मुख्यमंत्री जी से हम जा कर के अवगत कराएं। उन्होंने कहा है कि जल्द ही इस पर कार्रवाई किया जाएगा। और यहाँ का भ्रष्टाचार भी बहुत नगर निगम में है और इसके सर्वे सर्वा जो है नगर आयुक्त, वो इसके इस भ्रष्टाचार के मुख्य पात्र हैं। इसकी भी जानकारी हमने माननीय मुख्यमंत्री जी को दिया है, आश्वास किए हैं कि ज़रूर इस पर संज्ञान लिया जाएगा और कार्रवाई किया जाएगा।
जैसा कि आपने बताया कि अभी इन्वायरो के द्वारा जो सफाई को लेकर जो गड़बड़ हो रही है, हमारी भी टीम ने कुछ दिन पहले सर्वे किया था और कुछ लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इस बात की जानकारी दी थी कि इन्वायरो द्वारा जो काम किया जा रहा है वो उसमें व्याप्त घोटाला हो रहा है, कचरे का उठाव को लेकर और गाड़ी का नंबर जो बंद गाड़ी है उसके नाम से भी ये किया जा रहा है। तो क्या क्या लगता है कि सरकार इस पर कार्रवाई करेगी इन सब?
ये जानकारी हम लोगों के पास भी आ रहा था और जिसकी आपने खुलासा भी किया कि जो जो गाड़ी में चक्का नहीं है उस गाड़ी से भी लोडिंग किया जा रहा है और ये आम जनता के पैसा को लूटने का काम कंपनी के माध्यम से किया जा रहा है और इसका कहीं ना कहीं बंदरबाट किया जा रहा है। सफाई हो नहीं रहा है पर लोडिंग साठ टन पचास टन कचरा का दिखाया जा रहा है। जो गाड़ी चल नहीं रहा उस गाड़ी का नंबर से एंट्री भी कर रहे हैं कि हाँ भाई इस गाड़ी से सफाई व्यवस्था किया जा रहा है। तो ये एक बड़ा मामला है, इस चीज़ों को हम लोग ध्यान रखे हुए हैं और भी एविडेंस हम लोग जुटा रहे हैं और आने वाले दस दिनों के बाद फिर मैं रांची जाऊंगा, माननीय मुख्यमंत्री जी से सारी सबूत के साथ दोबारा उनको जानकारी देंगे कि क्या क्या चीज़ व्याप्त नगर निगम में भ्रष्टाचार चल रहा है।
तो क्या लगता है कि चास नगर निगम में जो वैसे लोग जिनको नगर निगम से परेशानी है या नगर निगम उनकी बातों को नहीं सुनती है, तो क्या वो आपसे संपर्क करेंगे कि जिनसे आप उनकी बातों को मुख्यमंत्री तक पहुंचाएं?
जरूर जरूर, अगर हम आपके चैनल के माध्यम से कहना चाहते हैं कि अगर चास नगर निगम में किन्हीं लोगों को परेशानी है, भ्रष्टाचार अगर हो रहा है, परेशान किया जा रहा है, काम नहीं हो रहा है, तो इसकी जानकारी हमारे कार्यालय में हमसे ज़रूर संपर्क करें। इन सभी चीज़ों को जानकारी इकट्ठा कर करके मैं ठोस प्रमाण के साथ दस दिनों में फिर जाऊंगा और जा कर के माननीय मुख्यमंत्री जी को सारा चीज़ फिर से बताऊंगा। और ऐसे तो बोला ही गया है कि इस पर जरूर ध्यान दिया जाएगा, कार्रवाई होगा।
आलोक जी, अभी कुछ दिन पहले नगर आयुक्त ने बताया था कि पूरे चास को लगभग सात जोनों में बांट दिया गया है, पाँच पाँच वार्ड करके, तो उनसे लोगों को, उस क्षेत्र के लोगों को नगर निगम नहीं आना पड़े और वहीं पर अपनी समस्याओं का समाधान हो जाए। तो क्या लगता है इस ये जो जोन बना है इससे क्या आम नागरिकों को फ़ायदा हो पा रहा है?
ये जो जोन बना है, नगर आयुक्त महोदय किस सोच के तहत जोन बनाए हैं, सोच तो अच्छा है पर वैसा काम कुछ नहीं हो रहा है। जोन बना दिया गया है, जोन में जब आप जाएंगे वहाँ के बैठे हुए अधिकारी से बताएंगे कि सफाई नहीं हो रहा है, गाड़ी नहीं आ रहा है, तो उसको यही नहीं मालूम है कि गाड़ी कब आएगा।
सफाई कर्मी उसके पास कितने आएंगे आज, वो क्या प्लानिंग करेगा। ये अपनी कहीं ना कहीं लोड को कम करने के लिए जोन को बांट दिए हैं नगर आयुक्त महोदय, और इनको आम जन से मतलब नहीं है। जोन बना दिए, जोन के लोग समझें कि उस वार्ड में कैसे काम होगा। इनको सिर्फ मनी वाला फाइल चाहिए, काम चाहिए, उस पर विशेष दृष्टि है। जोन में पब्लिक का काम हो रहा है कि नहीं हो रहा है, आम पब्लिक का तो ये फ़ोन भी जल्दी नहीं उठाना चाहते हैं। अपने व्यस्तता, जनता इनके पास दो समस्याएं लेकर जाएंगी, ये अपनी पांच समस्याएं उसको गिनाने लगते हैं। ऐसे अधिकारी तो धन्य हैं, धन्य है तो इन पर सरकार ध्यान दे रही है, हम लोग भी ध्यान दे रहे हैं, जरूर इस पर कार्रवाई होगा।
पार्टी सर आपकी है, सरकार भी आपकी है, उसके बाद भी ऐसे पदाधिकारी कब पदाधिकारी ऐसा व्यवहार कर रहे हैं आपके साथ, तो क्या लगता है?
नहीं, इसकी सूचना जो कोरोना जैसे सरकार बनी, कोरोना का दौर चालू हो गया, सारे जगह जो भी समस्याएं हैं विश्व स्तर का था, लोग सब समझ रहे हैं, तो अब तो वैसा चीज़ नहीं रहा, लेकिन कार्य प्रणाली जो है सुधार नहीं रहे हैं, तो नहीं सुधार रहे हैं। इसी की जानकारी हम देने के लिए रांची गए थे और सुधारे, अन्यथा इनको सुधार दिया जाएगा। और जहाँ तक बात है कि आप देख लीजिए पानी का जुस्को कंपनी जो काम कर रहा है, अभी आदर्श कॉलोनी में कल दो दिन से काम कर रहा था, पूरा रोड काट करके छोड़ दिया। आज सुबह में वो न जनरेटर लगा भी लेकर के चला गया, रोड कटिंग कर दिया है। ऑलरेडी बहुत सारे कॉलोनी में कटा हुआ रोड तो है ही जिससे परेशानी हो रहा था। विगत अभी दो दिन के अंदर या तीन दिन के अंदर फिर से ये काम किया है। लेकिन ये जानकारी नगर आयुक्त को होता है तो नगर आयुक्त शशि प्रकाश झा जुस्को के माथे पर डाल देते हैं। तो ये किस लिए बैठे हुए हैं? आम जनता प्रशासक के तौर पर ये है, ये सरकार को बदनाम करा रहे हैं।
एक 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 एक, एक आलोक जी, एक एक साल तक पाइपलाइन बिछा देना, उसके बाद रोड कटिंग कर देना, उसके बाद रोड तक नहीं बना पाना, तो किसको जिम्मेवार मानते हैं? क्या लगता है पदाधिकारी कहीं जानबूझकर नहीं कर पा रहे हैं, या फिर उनमें सोच की कमी है, या फिर जिसको कंपनी हावी है नगर निगम पर?
ऐसे पदाधिकारी एजेंसी से निजी लाभ ले रहे हैं, तभी निजी एजेंसी पर यह हावी नहीं है, चाहे वो थ्री आर कंपनी सफाई व्यवस्था हो, चाहे वो जुस्को का काम हो, पाइपलाइन का भी जो काम हो रहा है, बिना स्वार्थ का ये क्यों नहीं ध्यान दे रहे हैं? ये जो है एजेंसी से इनको निजी लाभ है, वो लाभ भी खुल करके आ जाएगा। और ये कार्रवाई नहीं होता है हर हालत में करना है। जुस्को कंपनी से हम लोग खुद भी कांटेक्ट कर रहे हैं, अगर नहीं सुधार करेंगे तो इनके ऑफिस में हम लोग तालाबंदी करेंगे।
देखिए, ये थे हमारे साथ आलोक सिंह, जो झारखंड मुक्ति मोर्चा के Bokaro उपाध्यक्ष हैं और चास में इनका आवास भी है और इन्होंने अपनी बातें, सारी बातें बेबाक से रखी हैं कि हमने मुख्यमंत्री से मिलकर चास नगर निगम में जो व्यापक भ्रष्टाचार और तमाम जो अनियमितता चल रही है, जिसमें कि खास करके रोड या पाइपलाइन गुजारने के बाद रोड न बनाना और पानी नहीं सभी जगह सप्लाई होना, सफाई को लेकर जितनी समस्याएं थी सभी को लेकर मुख्यमंत्री से इन्होंने मिला है और मुख्यमंत्री जी ने इन्हें आश्वस्त किया है कि इन सभी बातों पर कार्रवाई की जाएगी, अगर पदाधिकारी अपने कार्यशैली में सुधार करें, वरना इन पर कार्रवाई तय है। कैमरामैन देवेंद्र के साथ मैं जयलक्ष्मी नारायण, D Focus, Bokaro.